Hi everyone, welcome back to my channel, I am Chris, so guys, how are you guys? आप सब सो आज का वीडियो बहुत इदा helpful होने वाला है, so आज में बात करने वाली हुए बहुत ही common सी and जीती-जागती problem के बारे में या because जीती-जागती problem एक उसमें जाकते-जाकते रहता है, इसलिए जीती-जागती problem हो जाती है आज में बात करने वाली हुए जो प्रॉब्लम अभी common सी हो जाती है हर किसी की lifestyle में नीन नहीं आती है and stress रहता है and आप बहुत ज़दा stress लेते हो जिसकी वज़े से आपको नीन नहीं आती है आपका mind जो है बिल्कुल भी calm नहीं रहता है, relaxed नहीं रहता है and जब भी सोने जाते हैं तो दिमाग में कुछ ना कुछ सोचता रहते है and वो जिसकी वज़े समें नीन नहीं आती है तो इन सारी problems के बारे में आज में बात करने वाली हुँ और मुझे भी यह सारी problems होती है and मैंने कैसे ठीक है वो उसके बारे में सो चलिए फिर आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं उससे पहले फर्स्ट हम बात करते हैं हमारी सीरीज की बारे में 100% natural avitin की natural intimate wash आपके intimate area के pH level को balance रखता है प्लस आपके intimate area को clean करने में help करता है जिसकी वज़े से intimate area में बैक्टिर्या हो जाते है वो भी clean हो जाते है एंड हमें बिल्कुल इचने से irritation नहीं होती है इसके यूज से आपको बिल्कुल भी जलन महिसूस नहीं होती है और यह सीरियसली बहुत ज़दा natural and mild है हमारी intimate area के लिए आप इसे जरूर ट्राय कर सकते हैं इसके link में नीचे description box में छोड़े दूँगे आप आप आपके जेक इसके check out कर सकते हैं सरी फिर आज के वीडियो की तरफ बढ़ते हैं तो मैं बात करें हूँ sleeping disorder या insomnia जिससे बोलते हैं अभी के टाइम पी सबसे common problem होगी पूरे दिन थकार के भी बहुत जादा अगर अगर आपका शरी थक भी जाता है तो भी आपको नीद बहुत मुश्किल से आती है because हमारा माइड सोना ही नहीं चाता है and seriously अगर आपका माइड सोना नहीं चाता है माइड रिलाक्स नहीं होता है तो आपको नीद नहीं आने वाली चायव का सरीर कितना भी जादा क्यों चाता है तो वज़े से मुझे नहीं आती है तो उसकी बढ़ी प्राबलम है नहीं जरूरी है ताइम से सोना और सिरिसली पीसफुली और सांव्ली बहुत लोगों को नसीब होती है अभी के टाइम पे नेचर शोर सोमनी नैचर स्लिपिंग एट लूपनी डिस ओर जिनको भी नीद नहीं आती है नीद ने में प्रॉबलम आती है एंसुमेनिया है यह पहुँदा आपका माइन चलता ही रहता है राग को बिलकुल भी रिलाक्स नहीं होता है चाहे तो नीद आज़े बड्या पी पीसफुली साउंद स्लिप नीद आए तो उसके लिए यह प्रड़क्त है उसको लेने के साथ ऐसा नहीं का इसकी अभी अपनी टैबले लिए और अभी आपने बैट पे ड्रूम गिर जाओगे और आपको नीद आ जाएगी और आपको कोई जगाए का तो आप उठ भी नही आपको नहीं देने वाला है यह 100% नाच्रिल ए सेफ आपकी बॉडी के लिए आप चाहो तो अपनी डॉक्टर से कंसल करके जरूर ले सकते हैं यह आपको नाच्रिल नीद देता है यह आपको एक साउंद स्लिप नीन देता है यह नीन लेने में हेल्प करता है विकास अभी क कि अबाद आपको एक घंटा लग जाए का नीन दाने में नाच्रिस आपको बता जो इसकी प्राइज इसकी प्राइज इसकी जो सेल फ्राइफ है वो दो साल तक आप इसे इसली उसकर सकते हैं और यह 100% नाच्रल न सेफ है हमारी बॉडी के लिए तो बिलकुल भी आपको ट यह बहुत ही शान्स भाव वाला पैकेजिंग है इसकी सो अभी मैं से उपन करके पता तिसकी पैकेजिंग मैं आपको हमेशा मैं आपको पताया कि जो हम लोग टाबलेट से अम लोग जो कंजूम करते जो चीज़ें टाबलेट वगर उसमें बहुत ही अच्छ से कॉटन से एक अधिól है इस hacks कि अधिए जिल्य गूद्ऑ बहुत ही AHULA के लिगा इसमें आपके लगाती हो ओ पैकेज। टो मुझे तो मौन वैसी हम ऐसी है यृू यू जिया गयाे इसमें पर आथे पाड़ेशले के जो आपने एक लिगाते हैं यो आपने लगाती हो één गए भी मुछ कर सकते हैं तो इसके साथ में आपको एक और चीज़ बोलूंगी अगर आप यह ले रहे हैं तो इसके साथ आपको कुछ ऐसी चीज़े भी जाननी चाहिए कि आपको उस वज़े से भी आपकी हेल्थ सही रहे तो जरूरी नहीं है कि हम लोग कोई टाबलेट ले तभी हमें जबाचे को करते हैं तो अपको अपनी हैंट सारे चैंज़ेस देखने को मिल जाते हैं आपका माइं बहु आप। Sådha काम रहता है कि आपको जल्दी गुसां भी नहीं आता है एंपका अपका जो पूरा दिन रहता है न वह बहुत यह-दर चार्च रहता है अपका जो पुर तो आपको उससे भी बहुत अच्छा प्लस पॉइंट मिलेगा विकार रात को अपना मुबाइल देखते रहते हैं तो उसकी जो लाइट है वो मारी आंखों पे अच्छे से पढ़ जाती है और इसकी वज़े से अमारी आंखों को यह लगता है कि अभी दिन का टाइम चल रहा अबर प्रेट के साथ भी ओगा गीजिए और अपने फोन को एक घंटे दक ना चेडे सोने से पहले मौर्निंग में उड़का इजी अपना फोन देख सकते हैं विकास रात को फोन यूज करना हमारी मारी मारी है यह ल्ग नहीं है तो सांट शिप्रीन के लिए आप इतीनों अबर प्रेट ले देख से द्यान में रखनी है तो अगर प्रेग्नें लेडी अपने बच्ची को फीट करें आप इसे बिल्कुल ना ले अगर अगर अप चोटे हैं तो भी आपको नहीं लेनी है अगर अगर कोई दूसरी बिमारी है या कुछ और अपकोई एक श्याद इस अपको फीट करना चाहते है तो अगर आपको थीज़ि़ कर साहते हैं अगर यहां प्रेग्टर लेने के साल सथाथ आपको यह जरूर धिधान में रखना है कि इस को लेने के तेन गंटे तक अपको कई ही नहीं जाना है लेक बिल्कुल भी अब्राइविंग नहीं कर नहीं ह बस इतना आप धियान रखिए, so I hope guys आपको मेरा आज का वीडियो पसंद आया हुए and अगर आप इस परड़ों इंटेस्टेट हैं तो इसके लिंक में नीचे डिस्कुप्शन बाउसा छोड़ दूँगे आप पर जाके चेक आउट कर सकते हैं, आज के लिए इतने कैसे हैं, पसंद आये तो आपको को नब में चैनल को सब्सक्राइब लाइक एंड अगर आप मेरी वीडियो मिस्ट नहीं करना चाहते हैं, तो डैफिनिटली आपको को नब बैल आइकन को हिट ता कि आप मेरे कोई भी लेटेस्ट वीडियो मिस्ट नहीं करें, आइक पर प्रेकी